हेलो फ्रेंट्स मैं मन्दीप स्वागत करती हूँ आप से भी का अपने यूट्यूब चैनल पे फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में मैं आपको फ्रेंट ओपन बोटने 32 साइस का प्रिंसेस कट ब्लाउस की कटिंग का वीडियो कटिंग और स्टिचिंग का वीडियो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ तो दीखिए हापर मैंने कपड़ी को इस तरीकी से फोल्ड करकी रखा हुआ है और जो टोटल लेंथ है वो 13 इंच है 13 इंच में एक इंच हम प्लस करेंगे मार्जिन के लिए और हाप इंच प्रिंसस कट की कटिंग के लिए तो टोटल लेंथ ले रहे हैं हम यहाँ पर वो 14 इंच लेंगे फ्रंट वाले पार्ट के लिए तो दीखिए हाँसे एक लाइन डौ करके हमने कपड़ी को सीधा कर लिया है हाई हूप की पती के लिए — 1.5 इंच यहाँ से एक सीधी लाइन हम डौ कर देंगे इस तरीके से साढ़े 6 लेना है हमें शॉल्डर 32 साइज में और साढ़े 6 हमें आर् मौल्स लेने हैं 33 तो दीखिए शॉल्डर और आर् मौल्स मेंने साड़े 6 इंच ले लिए हैं यहां से इस तरीके से एक लाइन डौ करके सीधा कर ले आर्मोल्स की लाइन को 32 साइज का 4th पैट हम लेंगे 8 इंच, 2 इंच, एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे मार्जिन आप अपने अकॉर्डिंग भी रख सकते हैं और आर्मोल्स की गोलाई को इस तरीके से कर दे कमर 26 है तो 26 का 4 पैट हम 6 इंच लेंगे एक्स्ट्रा मार्जिन 2 इंच का ले लेंगे और इस तरीके से एक लाइन डौ करके सीधा कर लेंगे अब यहां पर प्रिंसस कट कटिंग के लिए मैंने एक इंच आर्मोल्स साइट से लिया है और कमर के साइट से दो इंच एक्स्ट्रा ले लिया है हाँ इंच से थुड़ा कम हम शोल्डर डाउन कर देंगे तो दिखें यहां पर फ्रेंट पैट की मार्किंग हमारी कम्प्रीट हो गई है अब हम इसे कट कर लेंगे यहां पर आर्मोल्स की गुलाई अभी नहीं दिये मैंने वो हम स्टिचिंग के टाइम पर देंगे तो दिखें यहां से हमें प्रिंसस कट की मार्किंग करनी है यहां से साड़ी तीन इंच लेंगे हम विट्थ में लेंथ में उपर से टक्स पॉइंट साड़ी दस इंच पे लेंगे इस तरीके से और एक लाइन डो करके हम इसे सीधा कर लेंगे उपर से आर्मोल्स की साइट से हम इसे मिला देंगे तो दिखें पांच इंच आ रही है उपर से लेंथ हमारी तो यहां से इस तरीके से इसे मिला दीजिए width में देड़ इंच लें यहां से और length में भी देड़ इंच लें और इस तरीके से यहां पर shape देदे princess cut का half inch उपर की तरफ ले ले और एक line rocker की इस तरीके से मिला दीजिएगा इसे अब हम इसे cut कर लेंगे नीचे से भी cut कर लें इस तरीके से center से हम इसे cut कर देंगे क्योंकि यह हमारा front open blouse है अगर आप back open बनाते हैं तो front से cutting ना करें चार inch पर नेक की विट ले रहे हम length आप अपने according भी रख सकते हैं थोड़ी बड़ा भी सकते हैं मैंने हापर 5 inch ली हुई है और इस तरीके से गोलाई देकर इसे cut कर लें तो दीखी हाँ पर हमने अस्तर पर इसे cutting कर लिया है front वाले part को और अब इसे man fabric पर इस तरीके से cutting कर लेंगे और बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको इसकी stitching भी बता रही हूँ तो वीडियो को आप last तक जरूर देखिएगा और वीडियो को like करना बिल्कुल भी न भूलें आप इस तरीके से दोनों ही parts को आपने सामने रख कर अच्छी तरीके से आपको इसे अस्तर को main fabric के साथ attach कर लेना है सिलाई लगा कर यहाँ पर हमने सिलाई लगा कर इसे complete कर लिया है जो extra fabric निकल रहा है आप उसे cut कर लें और सेम इसी तरीके से दूसरा वाला part भी तयार कर ले प्रिंसस कट वाले part को भी इस तरीके से आप तयार कर ले एक्स्ट्रा कप्ले को cut कर ले तो दिखिए यहाँ पर दोनों ही parts को हमने ready कर लिया है अब हम इसे attach कर लेंगे तो दिखिए इस तरीके से आपको रखना है और इसे सिलाई लगा लेना है बिल्कुल हराम से आपको सिलाई लेनी है ताकि अंदर की तरफ कोई भी क्रिस्ट ना रहे सलना आए और कपड़े को खीचना बिल्कुल भी नहीं है साहसाथ रखकर आपको सिलाई लगा लेनी है ऐसा नहीं है कि उपर से कपड़ा हमारा छोटा पड़ रहा है तो आप उसे कीच के बराबर करें उपर से हम गोलाई देकर इसे कट कर लेंगे तो जो आप अटेच कर रहे हैं प्रिंसस कट वाले पार्ट को सेम आपको रखकर ही उसे अटेच करना है खीचना बिल्कुल भी नहीं है तो इस तरीके से आप भी कटिंग कर सकते हैं बहुत इजी तरीका है और कटिंग और स्टिचिंग का और पिटिंग बिल्कुल परपेक्ट आती है इसमें तो यहाँ पर हम दो सिलाई लगा कर इसे कमपीट कर लेंगे और बहुत ही अच्छा पाफ आया है इसमें तो दीखिए यहाँ पर दोनों ही पार्ट्स को इस तरीकी से बराबर कर दिया है मैंने आर्मूस गुलाई के लिए और हाफ इंच जितनी ही यहाँ से गुलाई कर देंगे उपर से सिलाई लगा लेंगे तो फ्रेंट सिल्स कट में आपको इसी तरीकी से गुलाई देनी होती है यह वाले पार्ट्स अटेज करने के बाद परफेक्ट गुलाई हो गई है हमारी यहाँ पर अब हम हाई उक की पटी अटेज करेंगे तो मैं यहाँ पर हाई की पटी बना रही हूँ यहाँ पर मैंने धाई इंच जितनी चोड़ी पटी ली होई है और इसे अस्तर के कपड़े के साथ अटेज कर लिया है तो इस वाले पाट पर इस तरीके से आपको इसे रखना है पटी हमारी उल्टी है और पाट हमारा सीधा है ब्लाउस का और इस तरीके से खोल कर उपर की तरफ कॉर्णर पे एक स्लाई लगा ले और इस तरीके से फोल्ड कर ले और इस तरफ से उपर से एक पेर का मार्जिन रखते हुए इस लाई लगा ले फ्रेंट्स अगर कटिंग में स्टीचिंग में आपको कोई भी कन्फियूजन होता है तो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं और अगर और भी ब्लाउज आप बनाना चाते हैं बोटने का तो मेंजरमेंट भी आप पूछ सकते हैं तो इस तरीके से हम हुपकी पट्टी भी अटेज कर लेंगे और फ्रेंट्स चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि आने वाले वीडियो का नौटिफिकेशन आपको मिल सकें और भी अगर आप बोटने के ब्लाउज या डिजाइन्स की वीडियो देखना चाते हैं तो मेरे चैनल पर कापी सारे बोटनेक डिजाइन्स की वीडियो अप्लोड हैं आप चाहें तो देख सकते हैं और इस तरीके से इसे बराबर करके कटिंग कर लें यहाँ पर नेक के लिए मैं उरे पटी का यूज़ कर रही हूँ तो फिनिशिंग के साथ आपको उरे पटी यहाँ पर लगानी है तो वो इस तरीके से लगानी है पटी को हलका सा खीच कर लगाएं आप और चोटी-चोटी से कट्स लगा लें नेक पर पटी को जादा नहीं किशिना है आपको और एक सिलाई उपर कॉर्णर पर लगा लें और इसे फोल्ड करके एक सिलाई इतना लगा लें इस तरीके से कॉर्णर की लगा लें और इसे फोल्ड करके एक सिलाई उपर से फिनिशिंग की लगा लें तो उरे पटी से भी आप इस तरीके से नेक बना सकते हैं finishing के साथ तो देखिए दूसरा वाला part भी इस तरीके से हम ready कर लेंगे और नीचे कमर की पटी लगा कर इसे तयार कर लेंगे दोनों ही parts में कमर की पटी लगा कर आप इस तरीके से ready कर लें यहाँ पर मैं नेक पर ये गोटे वाली लेस लगा रही हूँ जिससे नेक बहुत ही सुन्दर लग रहा है तो देखिए परेंट्स यहाँ पर हमारा ब्लाउस कम्पीट होने वाला है इसका फाइनल लुक भी मैं आपको दिखाने वाली हूँ लास्ट में तो देखिए यहाँ पर ब्लाउस कम्पीट हो गया है यह वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट करके जरूर बताएएगा वीडि को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद